हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम बात करेंगे कैसे हम वीडियो और ऑडियो में इफ़ेक्ट लगाएंगे, जैसे कि कोई सिनेमैटिक इफ़ेक्ट वीडियो पे हो, ऑडियो का वॉल्यूम आपको कम या ज़्यादा करना हो, वॉल्यूम बढ़ाना या घटाना हो, या फिर फेड इन मतलब कि लो साउंड से हायर साउंड पे आए और उसके बाद जैसे ही ऑडियो एंड तक जा रहा हो तो वो फेड आउट हो, यानी कि हाई वॉल्यूम से लो वॉल्यूम जाकर ज़ीरो हो जाए वो वॉल्यूम। इस तरह के fade in fade out effect audio और वीडियो के लिए आपको लगाने हो तो कैसे हम वो करेंगे आज मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। सो, उसके लिए मैंने एक वीडियो और एक ऑडियो ट्रैक अपने टाइमलाइन पर ड्रैग करके लाकर यहाँ पे रखा हुआ है। अब हम जाएंगे प्रोजेक्ट बिन के बदले इफ़ेक्ट्स में। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था पहले भी कि यहाँ पे आपको सारे इफ़ेक्ट्स दिख जाते हैं ऑडियो और वीडियो सभी के लिए। हम अभी वीडियो पे इफ़ेक्ट लगाएंगे तो मैंने वीडियो वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर रखा है। तो यहाँ पे जितने सारे ऑप्शंस मुझे मिलेंगे वो वीडियो ऑप्शंस मिलेंगे। अब मैं एक इफ़ेक्ट उठा रहा हूँ जो कि एक सिनेमैटिक इफ़ेक्ट देता है मेरे वीडियो को, अप्लाई LUT, apply LUT, वो मैं इसको खींच कर लाऊंगा और अपने वीडियो पे ड्रैग करके रख दूंगा। अभी वो इफ़ेक्ट मुझे इस विंडो में दिखेगा जैसे ही मैं वीडियो ट्रैक को सिलेक्ट करूंगा, क्योंकि मैंने वीडियो ट्रैक पर ये इफ़ेक्ट अप्लाई कर रखा है। सो मुझे वीडियो ट्रैक को सिलेक्ट करना है, तब उस पर अप्लाई किया हुआ इफ़ेक्ट मुझे इस विंडो में यहाँ पे दिख जाता है। आप देख सकते हैं ये LUT file आप का इफ़ेक्ट अप्लाई किया हुआ है। हम एक्स्ट्रा इफ़ेक्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं। ये पॉपअप विंडो जो खुल रहा है यहाँ पे एक Kdenlive की रिपोजिटरी से काफ़ी सारे इफ़ेक्ट अवेलेबल हैं जिन्हें हम यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। सो, मैं और भी इफ़ेक्ट यहाँ पे अपने लिए डाउनलोड कर रहा हूँ जो वीडियो इफ़ेक्ट है, और ये वीडियो इफ़ेक्ट मेरे लिए डाउनलोड हो गया। ठीक है, अब मैं इस विंडो को क्लोज़ कर देता हूँ। तो अब मुझे यहाँ पे वो सारे इफ़ेक्ट यहाँ पे दिख रहे हैं, blue tint, celluloid, cinematic effect. So one by one apply करते हैं। ब्लू टेंट के लिए ऐसा इफेक्ट दिखा रहा, सेलुलॉइड इफेक्ट कुछ इस तरह का ऑरेंज कलर और ब्राइट कर, कर देता है, वाटरफॉल और भी खूबसूरत देखने को मिलता है। सिनेमैटिक इफेक्ट में कुछ इस तरह का है।
ग्रीन टिंट के साथ, तो जो भी ग्रास या प्लांट है वो आपको कुछ ज़्यादा ग्रीन और कलर में दिखेंगे और भी इन्हांस हो जाता है ग्रीन कलर यहाँ पे। और ऑरेंज कलर में जो भी ऑरेंज वाले पार्ट्स हैं वो और भी ज़्यादा ऑरेंज कलर के दिखेंगे। तो ये काफ़ी सारे इफ़ेक्ट हैं जो हम वीडियो पे लगा सकते हैं। तो मैंने ये वीडियो का इफ़ेक्ट आपको दिखाया। उसी तरह ऑडियो के लिए भी हम इफ़ेक्ट लगा सकते हैं। तो पहले मैं ऑडियो ट्रैक को सिलेक्ट कर लेता हूँ और अब मैं जाता हूँ ऑडियो के सारे इफ़ेक्ट्स पे। वहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ गेन। ओके, ये है ऑडियो के वॉल्यूम्स को बढ़ाने और घटाने का इफ़ेक्ट। तो वॉल्यूम गेन और वॉल्यूम लॉस, ऐसे आप समझ सकते हैं। हंड्रेड परसेंट मीन्स अभी जो वॉल्यूम है वो हंड्रेड परसेंट पे है। ओके, अगर मैं इसको आपको प्ले करके दिखाऊं तो ये वॉल्यूम है। अब मैं वॉल्यूम को कम कर देता हूं, अब प्ले करते हैं तो आपको चेंज समझ में आ रहा होगा कि वॉल्यूम रिड्यूस हो गया, कम हो गया। अब मैं वॉल्यूम को ऑलमोस्ट डबल बढ़ा देता हूँ, 200 टाइम्स, तब आपको वॉल्यूम कुछ ज़्यादा ही हाई दिखेगा। और जैसे जैसे मैं वॉल्यूम घटा रहा हूँ वैसे वैसे ये वॉल्यूम घट रहा, जैसे जैसे बढ़ा रहा हूँ वॉल्यूम बढ़ते जा। तो ये ऑडियो वॉल्यूम गेन इफेक्ट था जो मैं अपने ऑडियो क्लिप पर अप्लाई कर रखा हूँ। सो इसी तरह हम डिफरेंट ऑडियो और वीडियोस के लिए इफ़ेक्ट अप्लाई कर सकते हैं, जिससे कि मेरे वीडियो एडिटिंग या फिर जो वीडियो हमारे पास लास्ट में रेंडर होकर आएगा उस वो काफ़ी इन्हेंस, काफ़ी अच्छा दिखेगा। अब हम देखेंगे कैसे ये ऑडियो और वीडियो इफेक्ट को हम रिमूव कर सकते हैं अगर हमें ये पसंद नहीं आए तो। यहाँ पे आप देखेंगे एक थ्रैश बिन बटन है जो कि क्लिक करते ही वो इफ़ेक्ट डिलीट हो जाता है। तो ये इफ़ेक्ट हमारे वीडियो से चला गया। अब ऑडियो में जो गेन इफ़ेक्ट लगा रखा था उसको भी हम डिलीट कर देते हैं। तो वो ऑडियो और वीडियो का इफ़ेक्ट हमने रिमूव कर दिया। तो इस तरह से हम इफ़ेक्ट को वापस से हटा भी सकते हैं। सो इसी तरह के वीडियो एडिटिंग सीखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहें। आगे हम बात करेंगे कैसे टाइटल ऐड करेंगे हमारे वीडियो में, कैसे ग्रीन स्क्रीन ऐड करें, कैसे और भी इफ़ेक्ट्स ऐड कर सकते हैं, कैसे मल्टीपल वीडियोस और ऑडियोज़ डिफरेंट टाइमलाइंस ऐड करने के बाद उसमें हम वीडियो और ऑडियोज़ को अरेंज करेंगे और एक खूबसूरत सा वीडियो बनाएंगे। तो मेरे चैनल से जुड़े रहिए। Thank you.